दोस्तों physics फॉर बिगनर्स के इस एक और लेक्चर में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात कर रहे हैं average speed और average velocity के बारे में। आपको याद होगा कि पिछली वीडियो हम लोगों ने यूनिफॉर्म मोशन और नॉन यूनिफॉर्म मोशन पे पढ़ी थी और एक कंक्लूजन पे हम पहुंचे थे कि जहां पे नॉन यूनिफॉर्म मोशन होता है वहां पे हमें जरूरत पड़ती है average velocity या average speed की। जैसे कि पिछली वीडियो का ये एग्जाम्पल है जहां पे यहाँ पे देख रखा है कि एक ऑब्जेक्ट जो है वो 10 सेकंड के अंदर एक दूरी तय करता है 10 मीटर की, फिर 15 मीटर की, फिर 7 मीटर की, फिर 5 मीटर की। हमने ये देखा था कि ए से बी पॉइंट तक जाने के लिए उसको 1 मीटर पर सेकंड लगता है, बी से सी जाने के लिए उसको 1.5 मीटर पर सेकंड लगता है, सी से डी जाने के लिए उसको 0.7 मीटर पर सेकंड लगता है और डी से ई जाने के लिए उसको 0.5 मीटर पर सेकंड लगता है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये है कि हर एक पॉइंट पे जाने के लिए उसको अलग-अलग velocity लग रही है। तो ऐसे में इसकी ओवरऑल velocity क्या होगी वो हमें पता करना था। इसी के लिए हमें जरूरत पड़ती है average speed या average velocity की। तो अगर मैं आपसे कहूं कि इस केस की average speed हमें निकाल के दिखाइए तो हम कैसे निकालेंगे? देखिए, हमें पता है स्पीड का सिंपल सा फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन में टाइम। यहां पे हमें यह करना है कि सारे के सारे डिस्टेंसेस जो हैं उनको एक साथ जोड़ दो और उसको टोटल जो टाइम लगा है उससे डिवाइड कर दो। सिंपल है, ज्यादा मुश्किल काम नहीं है, ठीक है। Average speed हम लोग निकाल रहे हैं। पहले हम क्या करेंगे, ये जो है आपका 10 मीटर, 15 मीटर, 7 मीटर और 5 मीटर सबको जोड़ देंगे, ठीक है। इनकी वैल्यू मान लो D one, D two, D three, D four है, इसलिए सबको जोड़ देंगे तो वैल्यू कितनी निकलेगी, 37 मीटर। यानी कि इस ऑब्जेक्ट ने टोटल कितना ट्रेवल किया डिस्टेंस, 37 मीटर का, और इसको टोटल टाइम कितना लगा, पहले में 10 सेकेंड, दूसरे में 10 सेकेंड, तीसरे में 10 सेकेंड, चौथे में 10 सेकेंड, तो टोटल टाइम कितना है, 40 सेकेंड है। दोनों को डिवाइड कर दोगे तो अराउंड 0.9 मीटर्स पर सेकेंड की स्पीड निकल के आएगी। मतलब ये है कि इसने जब ए से बी, बी से सी, सी से डी, डी से ई ट्रेवल किया तो उस वक्त इसकी average speed कितनी थी, 0.9 मीटर्स पर सेकेंड। तो इस तरीके से आप निकालते हो average speed. इसका एक एग्जाम्पल भी है एनसीईआरटी के अंदर, जहां पे दे रखा है कि एक ऑब्जेक्ट है आपके पास जो ए पॉइंट से बी पॉइंट तक 16 मीटर कवर करता है 4 सेकंड के अंदर, ठीक है। ये सिंपल सा एग्जांपल है। और बी से सी तक ट्रेवल करता है 16 मीटर 2 सेकंड के अंदर, यानी कि यहां पे इक्वल डिस्टेंसेस तो दिए हुए हैं और नीचे टाइम जो है अलग-अलग दे रखा है, एक दे रखा है 4 सेकंड, एक दे रखा है 2 सेकंड। अब हम अगर इसकी velocity या फिर स्पीड, स्पीड हम वैसे कैलकुलेट करने जाएंगे तो हमें पता है अलग-अलग निकल के आएगी, एक की आएगी 4 मीटर्स पर सेकंड और दूसरे की आएगी 8 मीटर्स पर सेकंड। लेकिन निकालना क्या है, average speed निकालनी है, इसलिए हम टोटल डिस्टेंस जोड़ेंगे, 16 और 16 32, नीचे आएगा 4 और 2 6 सेकंड, दोनों को डिवाइड कर दीजिए, वैल्यू निकल के आएगी 5.33 मीटर्स पर सेकंड। इसका मतलब इतनी जो है average speed थी इसकी टोटल ए से सी तक जाने के लिए, ठीक है। इसी के बाद अगर हम लोग बात करें किसकी, average velocity के बारे में। अब हमें पता है स्पीड और velocity में क्या फर्क होता है।
डायरेक्शन का फर्क होता है। हम लोग जब डिस्टेंस ट्रेवल करते हैं तब हम देखते हैं कि भैया हमें इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट तक जाना है, लेकिन टोटल पाथ लेंथ हम लोग कैलकुलेट करते हैं। लेकिन जब हम लोग डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेट करते हैं तो वहां हम कहते हैं कि भाई इनिशियल पोजीशन ये है, फाइनल पोजीशन ये है, छोटे से छोटा रास्ता लो ताकि हमें कम से कम डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़े, और वही उसका डिस्प्लेसमेंट कहलाता है। तो वहां हम टोटल डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टोटल टाइम करते हैं। यहां हम क्या कर रहे थे, टोटल डिस्टेंस अपॉन में टोटल टाइम। एक एग्जाम्पल है इसका, आपकी बुक का है 8.3, बहुत इजी सा एग्जाम्पल है। मैं बुक के एग्जाम्पल इसलिए ले रहा हूं ताकि आप बाद में देख सकें और उन्हें रिपीट कर सकें। वहां पे क्या है कि उषा नाम की एक लड़की है जो कि एक स्विमिंग पूल में तैर रही है, स्विमर है। अब ये जो पूल है ये 90 मीटर लंबा है। उषा क्या करती है कि इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट तक जाती है, 90 मीटर क्रॉस करती है, फिर वापस फाइनल पॉइंट से इनिशियल पॉइंट पे आती है, 90 मीटर क्रॉस करती है। ठीक है, तो टोटल हो जाता है 180 मीटर। ठीक है, इस पूरे 180 मीटर को करने में उसे लगता है एक मिनट, यानी कि सेकंड में कन्वर्ट करोगे तो 60 सेकंड। तो 180 मीटर का डिस्टेंस है और 60 सेकंड का जो वक्त है, यानी कि लिया हुआ टाइम है। अभी हमसे पूछ रहा है कि इसकी Average Velocity निकालो और Average Speed निकालो। पहले Average Speed निकाल लेते हैं। Average Speed क्या होगी? टोटल जो डिस्टेंस है 180 अपॉन में 60 सेकंड्स। जब आप इसको कैलकुलेट करोगे तो 3 मीटर्स पर सेकंड की Average Speed निकल के आती है, यानी कि यहां से ए से बी तक जाना, वापस बी से ए तक आना। लेकिन ये जो आपकी Average Velocity है वहां पे आपको क्या चाहिए? डिस्प्लेसमेंट चाहिए। उषा ने ए पॉइंट से शुरू किया, बी पॉइंट तक गई, बी पॉइंट से दोबारा ए पॉइंट पे वापस आ गई। क्या डिस्प्लेसमेंट हुआ? जीरो हुआ। ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि हमें जहां जाना था इनिशियल से फाइनल पॉइंट पे, फाइनल से तो वापस इनिशियल पे आ गई, तो उसका कोई डिस्प्लेसमेंट हुआ ही नहीं एक्चुअली। तो टोटल कितना होगा डिस्प्लेसमेंट? जीरो, और नीचे सेकंड होगा 60 सेकंड, आप डिवाइड करोगे तो जीरो निकल के आएगा। मतलब उषा की Average Velocity इस केस में जीरो निकल के आएगी, क्योंकि उसने कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं किया है। तो Velocity जब भी आप कैलकुलेट करने जाओ, आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट तक वो पहुंचा है कि नहीं। अगर वापस इनिशियल पे आ गया है तो Velocity जीरो हो जाएगी, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट जीरो हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये हो जाता है Average Velocity और Average Speed का कॉन्सेप्ट। आई होप आपको समझ में आया होगा। तो दोस्तों, आज की इस लेक्चर में बस इतना ही। See you in the next one.